नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ Suresh Shrimali. Awakening Mantra में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की कहानी का शीर्षक है, जब हवा चलती है तब मैं सोता हूँ। प्रिय साथियों, यह कहानी एक आयरलैंड की है जिस पर कुछ किसान काम करते थे। ज्यादातर किसान उस आयरलैंड को छोड़कर अपने अपने गांव में जाकर बस गए, लेकिन एक किसान ये सोचता था कि मैं इस आयरलैंड को बड़ा खूबसूरत बनाऊंगा, यहां पर भी जीव जंतु रहा करेंगे, यहां पर भी फसल उगा करेगी। लेकिन यह ख्याल ही रह गया। जब भी वो कुछ मजदूरों को वहां लेकर आता तो वहां पर जोर जोर से हवा चलती, तूफान आता, बारिश होती, उसमें उसके जीव जंतु भी मर जाते, फसल भी उग नहीं पाती थी। इस कारण उसने एक बार सोचा कि मैं हिम्मत हार गया हूं। फिर उसने आखिरी एक प्रयास करने का सोचा और शहर गया और वहां पर एक इश्तेहार दिया कि मुझे अपने आयरलैंड के लिए एक युवा मजदूर की जरूरत है जो कि वहां पर खेतीबाड़ी संभाल सके, वहां के जीव जंतुओं की रक्षा कर सके। ज्यादातर लोगों को तो यह पता ही था कि वहां पर तेज हवा चलती है, बारिश, आंधी, तूफान कभी भी आ जाता है। ये तूफान के बारे में हम जानते हैं कि ताउते तूफान, यास तूफान, ये सब चल ही रहा है। इसके तहत ज्यादातर लोगों ने मना कर दिया, लेकिन एक दुबला पतला सा लड़का वह आता है उस किसान के सामने और कहता है कि मालिक, मैं आपके आयरलैंड की सुरक्षा करने के लिए तैयार हूं। उसकी मरियल हालत को देखकर किसान ने कहा कि ये क्या करेगा, पर उसके पास कोई और ऑप्शन नहीं था। उसने कहा कि मैं इसे ही लेकर चलता हूं। लेकर गया, लेकिन रास्ते में वो युवक ये कहता है कि मालिक, मेरी एक शर्त है जिससे आपको हमेशा याद रखना होगा कि जब हवा चलती है तब मैं सोता हूं। मालिक ने कहा, तू भली मर जाए जब सोना, लेकिन मेरे इस खेत खलियान की जरूर रक्षा करना। उसने कहा, मालिक बस याद रखिएगा कि जब हवा चलती है तब मैं सोता हूं। ठीक है साहब। एक दिन ऐसा हुआ, भयंकर आंधी और तूफान आने ही वाला था। जब हमें पता है कि थंडरस्टॉर्म आता है या आंधी आने लगती है तो पहले से ही कहीं की दूर दराज से दिखने लग जाता है कि हाँ अब बादल आ रहे हैं, आंधी आने वाली है। तो वो किसान दौड़ा दौड़ा आयरलैंड पे पहुंचा और उसने सबसे पहले उस युवक को उठाया जो वो सो रहा था। उसको उठाते कहा कि भाई आंधी आने वाली है, चल हमारा खेत खलियान खराब हो जाएंगे। उससे कहा, मालिक आपने शर्त तोड़ दी है, मैंने आपको कहा था कि जब हवा चलती है तब मैं सोता हूं। और वो वापस सो गया। अब मालिक ने कहा कि इसे तो बाद में देख लूंगा, पहले मैं जाकर अपने खेत खलियान और जीव जंतुओं को देखूं। वह जब दौड़ा हुआ गया तब उसे पता लगा कि शेड बना हुआ है जिसके अंदर गाय, बकरी, भैंस आराम से बंधी है। मुर्गी का जो दबड़ा था या दड़बा बोलते हैं, वहां पर मुर्गियां आराम से अंदर थी। खेत खलियान में पूरी व्यवस्था थी, पानी, हर एक चीज जो उड़कर जा सकती थी, बाल्टी, डब्बे, मटकियां, इस तरह की चीजें सब व्यवस्थित थी।
मालिक ने कहा, बड़ा जबरदस्त आदमी है, तो उसने सब व्यवस्था पहले ही कर रखी है और जो चीज उड़ सकती थी उसको उसे पहले ही बांध दिया था। फिर मालिक अगली सुबह उसके पास गया और उसको नमस्कार करके बोला कि भाई तूने किया कैसे? कि मालिक, ज्यादातर लोग आज तक सिर्फ एक ही काम करते आए हैं कि जब बारिश और तूफान आते थे तब वो दौड़कर उन सब चीजों को ठीक करते थे, लेकिन मैं एडवांस में सारी चीजें समझ लेता हूं कि एक लिस्ट मैंने बना रखी है, मैं थोड़ा सा ये मौसम विभाग को भी जानता हूं, मुझे पता लग जाता है कि किस वक्त तूफान आएगा, तो मैं पहले से ही सारी व्यवस्था कर लेता हूं। और मैंने आपसे कहा था कि जब हवा चलती है तब मैं सोता हूं। तो प्रिय साथियों, आपकी जिंदगी में कभी भी कोई तूफान आ सकता है, वो रुपए का हो सकता है, बीमारी का हो सकता है, किसी भी प्रकार का तूफान आपकी जिंदगी में आ सकता है और ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जिसकी जिंदगी में कभी कोई तूफान ना आया हो। लेकिन आप तूफान में आराम की नींद ले सकते हैं तब जब आपने एडवांस में सारी व्यवस्था कर ली हो। इसलिए आप भी जब हवा चले आराम से सो सकते हो। इसलिए बच्चे जब एग्जाम में एक रात पहले पूरी रात पढ़ाई करते हैं कि कल सुबह एग्जाम है, वो उन बच्चों को पढ़ने की जरूरत नहीं जो पूरे साल से तैयारी कर रहे हैं। उन बच्चों को ही करने की जरूरत है जो सर पर जब आती है तब वो जगते हैं। इसलिए आज से एडवांस में सारी व्यवस्था करना शुरू कर दीजिए। आपके खर्चे और कर्जे आने वाले, एडवांस में सारी चीज व्यवस्था कर लीजिए, आपको वो तकलीफ उतनी आएगी नहीं जितनी तकलीफ थी। उम्मीद है कि इस कहानी से आपको सीख मिली होगी। आज से आप एडवांस और एक्स्ट्रा काम करने लग जाएंगे। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।